इस वीडियो में आपको बताने चारी हूँ कैसे आप भायदुज की थाली तैयार करेंगे और अट्रेक्टिव भी लगे वह तो इसके पहले प्लीज आप में चैनल को सब्सक्राइब करते ताकि आगे आने वाली सारी वीडियो उसकी अपडेट्स आपको मिलती रहे तो अभी हम स्टार्ट करते हैं हमने कुम-कुम जो है उसे पानी से घोला है इस तरीके से थोड़ा ताकि हम यहां बीच में थाली में स्वास्तिक बना सके तरह सेमस्तिक बनाएंगे जब का में का में पुस्तिक के इस तरीके से प्रास्तिक बनाएंगे साउम्त प्रास्तिक के ओपर हम दिया रखेंगे पिर नारियल पर हम कुम कुम की बिंदी लगाएंगे इस तरीके से नारियल की पूजा करेंगे फिर मोली रहती है मोली मतलब रक्षा सुत्र वह हम इस नारियल के उपर लपेटेंगे इस तरीके से यह रक्षा सुत्र लपेटने के बाद हम भाई को जब देते हैं तो इस पर पैसे रखते हैं और यह एक फूल रखके भाई को दिया जाता है तो यह हम यहाँ पर सेट कर देते हैं कुम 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 और चावल रखेंगे अक्षद बोलते हैं इसको इतने हम भाई का तीलक करेंगे और अब दिया जलाने के लिए हमें माचीद की दर्वत भी है तो माचीद भी रखेंगे हम इसके लावा जो स्वीट मिठाई हम लोग रखते हैं भाई को खिलाने के लिए वो मिठाई रखेंगे और भाई के स्वागत के लिए फूल यह सारी चीज़े बहुत इंपोर्टन्ट होती है भाई दूज मनाने के लिए तो इस तरीके से आप भी भाई दूज की ठाली रेकोरेट कर सकते हैं और अपने भाई का तीलक कीजिए अच्छी तरीके से अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप भाई की लंबी उमर के लिए प्रातना कर सकते हो किस तरीके से भाई दूज मनाए कि आपके भाई की लंबी उमर हो तो हमाई चैनल पर बने रहिए और वो वीडियो हम जल्दी आपके सामने लेके आएंगे थैंक्यू बाई बाई